हर्याडा सरकार की ओर से जारी गाइडलाइन के मताबिक दो नवंबर से नौवी से बारवी क्लास तक के स्कूलों को खोल दिया गया है इस दौरान स्वास्त विवाग ने कुछ प्राइवेट और सरकारी स्कूलों के 837 बच्चों के कोरोना सैंपल लिये थे अब इन सैंपलों की रिपोर्ट आई है जिनमें 147 बच्चे कोरोना संकरमित पाए गए है हर्याडा में कुल 147, रिवाडी जिले में 1772, जिंद में 29, सरसा में 16, कैथल महिंदरगर में 12-12 और हिसार में 6 बच्चे अभी तक कोरोना संकरमित मिले है इन आकडों को देखते हुए विपक्ष ने सरकार से स्कूल खोलने के फैसले पर फिर से विचार करने की मांग की है वह हर्याडा के शिक्षा मंतरी कवरपाल ने साफ कर दिया है कि अभी स्कूलों को बंद करने की दिशा में कोई फैसला नहीं लिया जाएगा सभी स्कूल प्रवंद्यकों को कोरोना गाइडलाइन का सक्ती से पालन करने के निर्देश जारी किये गए है 147 बच्चों का कोरोना संक्रमित हो जाना प्रशासन की घोर लापरवाही तरशाती है वे झाना संक् कोरोना से लाई घो जाना प्रवंद्यकों को पर लाइड़ा है झाल झाल